Hello students, I hope you all will be fine. Welcome to my YouTube channel Kiran Poonia. Let's start our study with smiley face and fresh mind. आज हम exercise 9.5 का question number 7 discuss करेंगे. Question number 7 है, using identity A square minus B square is equal to A plus B, A minus B, find 1.02 square minus 0.98 square. ऐसे ऐसे ही question है आपके पास, तो आपका कैसे करने हैं, 1.02 का square minus 0.98 का square. किसके एकवल आजाएगा, A plus B, A की जगह 1.02 है और B की जगह 0.98. A minus B, 1.02 minus 0.98. 1.02 में 9.8 add करोगे तो 2 आएगा आपके पास, और 1.02 में 0.98 subject करोगे, तो आपके पास क्या आजाएगा? 0.04. इन दोनों की multiply करवाओगे, 2, 4s जा, 8, 2, 0s जा, 0, 0.20, 0s जा, 0. 2nd पार्ट है इसमें आपका 153 square minus 147 square, तो A plus B है, 1st value A की, 2nd value B की, तो 153 plus 147 and 2nd bracket में 153 minus 147. क्या आजाएगा? आपके पास 7 plus 3, 10, 4 plus 9, 5 plus 4, 9, 9 plus 1, 10, 1 plus 1, 2, 2 plus 1, 3, 300. 153 में से 147 subject करेंगे, तो बचेगा 6. 300 को 6 से multiply करवाओगे, तो क्या आजाएगा? 1800. ऐसे बस आपको सिरफ identity के अंदर A और B की value रखनी थी, एड़ करवाना था, नमबर को subject करवाना था और दोनों की multiply करवाओगे लिखनी थी. 8th question है, using X plus A, X plus B is equal to X square plus A plus B into X plus AB. Find the values of this. 5.2 multiply by 5.3. इनको आपको लिखना है, 5 plus, यह 0.2 बच गया न, तो 0.2. 5 plus 0.3 बच गया तो 0.3. X plus A, X plus B बन गया की नहीं बन गया? यहाँ X की value क्या है? जो first number है. A की value क्या है? फर्स ब्रेकेट में second number. और B की value क्या है? सेकेंड ब्रेकेट में जो आपका second number है. इसके अंदर put कर दो क्या आजाएगा? फर्स एक्स का square, प्लस में A plus B, इन्टु में X, प्लस में A और B की multiplication. ठीक है? 5 का square, 25. 25, 2 प्लस 3, 5 होते हैं, तो 0.3 प्लस 0.2, 0.5, multiply by 5. 0.2 की 0.3 से multiply होगी, तो क्या हो जाएगा? 0.06. 25 as it is. 5 की 0.5 के साथ 2.5, प्लस में 0.06, तो आपका अंसर क्या आजाएगा? 27.56, यह आपका अंसर आजाएगा. बस X, A और B तीनों पता होना चाहिए, यहाँ पे आपकी क्या है? जो नंबर होगा, उसको लिख लेंगे A plus B की फॉर्म में. अब आपके पास next पार्ट है इसका, आपको दे दिया 103, multiply by 96. 103 को आप ऐसे लिख सकते हैं, 100 plus में 3. और 96 को आप यह लिख सकते हैं, 100 minus 4. 96 होता है न, तो यहाँ पे X की जगे क्या आगे आपका? 100. A की जगे पी क्या आगे आपका? 3. और B की जगे पी क्या आ रहे हैं? minus 4. अगर minus का नमबर है, तो minus 4 ही आएगा. आपके identity में put कर दो, क्या आता है? X का square, plus में A plus B. Multiply by X. Plus में A multiply by B. चीक है? Solve करेंगी इसको. 100 का square क्या हो जाएगा हमारे पास? 10,000. 3. प्लस माइनस माइनस 100. 3, 4, 0, 12. एक प्लस नमबर, एक माइनस. तो answer, माइनस 12. 10,000. 3 माइनस 4. माइनस 1 ना? माइनस 1 के 100 के साथ multiplication. माइनस 100. माइनस में 12. क्या हो जाएगा 10,000 माइनस 100 का 12 है. तो क्या हो जाएगा माइनस 112. विच इज इक्वल टू 8, 8, 8, 9. 9,888 आपका आंसर आजाएगा. Thank you class. क्या हो जाएगा.